OMG2 movie हमने देख ली है, उसका review हम आपके सामने लेके आए हैं। एकदम सिंपल और सरल भाषा में, बहुत कम शब्दों में आपको पूरा movie समझाने की कोशिश करेंगे और बताएंगे कि आपको ये movie देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए, ये आपको कुछ नया सिखा सकती है कि नहीं सिखा सकती है, ये चीज़ें जानना जरूरी है इस movie में। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आप movie सेंसर बोर्ड के टेबल पर फंस गई थी, सेंसर बोर्ड ने खूब अच्छी तरह से इसकी क्लीनिंग की। बस मुझे यही दुख है कि शायद सेंसर बोर्ड ने आदि पुरुष और ओपेनहाइमर movie के वक्त भी कुछ अच्छी तरह से कटिंग क्लीनिंग की होती तो हमें शर्मिंदा ना होना पड़ता। पर इस कटिंग का असर आपको, इस क्लीनिंग का असर आपको movie में देखने को मिलेगा। ऐसा लगेगा कि फार्मूला वन की रेस हो रही है, एकदम बढ़िया सा ट्रैक है, पर बीच बीच में गड्ढे आ गए हैं। और जहाँ और गड्ढों का मतलब ये है कि आपको फील हो जाएगा कि हाँ, यहाँ पर सेंसर बोर्ड की कैंची चली है, यहाँ पर सेंसर बोर्ड ने क्लीनिंग की है, तो वो गड्ढे आपका मजा खराब करेंगे। कहानी के बीच में जब जब ये गड्ढे आएंगे तो आपको लगेगा कि अरे थोड़ा सा किरकिरा हो गया मजा, ऐसा आपको फील होगा। तो movie में एक कैरेक्टर है पंकज त्रिपाठी का, जो कि भगवान में एकदम पूरी तरह से लीन है, भगवान को पूरी तरह से मानता है, क्योंकि उनका काम ही भगवान से चलता है। ये भी एक वजह है। मंदिर के बाहर उनका चढ़ावे चढ़ुए का सामान बेचने का काम है, काफ़ी मान सम्मान है उनका, लोग उनको मानते हैं कि अरे भाई साहब ये बंदा एकदम गुड है, क्या ही बढ़िया संस्कार हैं इन भाई साहब के। उनका एक बेटा है और बाकी पूरा परिवार भी एकदम सुखी है। बेटा जो है वो एक बढ़िया स्कूल में पढ़ता है कि या इंटरनेशनल स्कूल, क्या बात है, स्वैग है। पर उस बेटे को लोग बुली करते हैं, जो कि हर एक स्कूल में आपने देखा होगा। कुछ दोस्त होते हैं जो मजाक में करते हैं, पर कुछ लोग सीरियसली बुली करते हैं अपने क्लासमेट्स को। तो वो बेचारा किसी ना किसी तरह से इन सब चीज़ों को झेल रहा है, थोड़ा यहाँ पर उसके प्रेशर है। फिर बाद में उसको कुछ ऐसे हरकतें करते हुए कोई देख लेता है, उसका वीडियो बना लेता है, उस चीज़ को वायरल कर देता है, जो कि गलत है, बहुत गलत है। पर यहाँ पर वीडियो बनाने वाले को सब गलत नहीं कह रहे हैं, यहाँ पर पंकज त्रिपाठी के बेटे को, यानी कि जिसका नाम विवेक है, उसको सब गलत कह रहे हैं कि अरे भाई साहब ये तुम क्या कर रहे हो, ये तो अनैतिक काम है, तुम में तो संस्कार नाम का कोई चीज़ नहीं है, तुम क्या हो, ये है वो है। लोग उसको एकदम साइड में करने लगे, उसको परेशान करने लगे, उसके बारे में गलत गलत बातें करने लगे, उसके ऊपर उंगलियां उठने लगी। स्कूल, समाज, आस पड़ोस, यहाँ तक कि उनके घर में उनके खुद पिता पंकज त्रिपाठी वो खुद उसको अनैतिक समझ रहे हैं, कह रहे हैं कि अरे यार ये क्या है यार, ये क्या, ये कहाँ से आ गई है हमारे घर में। जैसे आम परिवार में माता पिता कई बार क्रोधित होकर कह देते हैं ना कि अरे यार ये क्या है, ये कहाँ से आ गया हमारे घर में। तो बस वही चीज़ हो रही है विवेक के साथ। अब विवेक के ऊपर प्रेशर बढ़ रहा है, वो प्रेशर नहीं झेल पा रहा, वो निकल जाता है सुसाइड करने के लिए। अब वो सफल होता है कि नहीं होता ये बात की बात है, ये आप movie देखोगे तो आप समझ जाओगे। पर इस movie का मेन मुद्दा यही तो है, आपको कुछ सिखाना। पंकज त्रिपाठी खुद समाज के साथ मिलकर अपने बेटे को ही गलत कह रहे हैं बिना कुछ सोचे समझे। तब उनकी लाइफ में आता है एक कैरेक्टर अक्षय कुमार का, जो भगवान का भेजा गया एक दूत की तरह है। वो इस बंदे को सही रास्ता दिखाने की कोशिश करता है, जैसा कि ओ एम जी वन में भी किया था अक्षय कुमार ने। परेश रावल को एक सही रास्ता दिखाने की कोशिश की थी। अब उस रास्ते पर चलना या ना चलना, ये तो इन, हम इंसानों का काम होता है ना। भगवान तो बीच बीच में हमको सिग्नल देते हैं कि हाँ भाई साहब इधर जाओ, इधर ये अच्छा है, पर वो तो हमारे ऊपर है ना कि हम किस रास्ते पर चल रहे हैं। तो बस पंकज त्रिपाठी थोड़े समझदार होते हैं, वो सही रास्ते को पहचानते हैं, उस ट्रैक पर चलने की कोशिश करते हैं और वो ऐसे लोगों पर इस तरह का केस करते हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। ओ एम जी वन और O M G two movie में यही बात खास है, वो ऐसा केस कर रहे हैं जिस केस के बारे में आप सोच भी नहीं सकते कि अरे यार ऐसा भी कोई केस हो सकता है क्या। ये चीज़ हैरान करने वाली है ओ एम जी की पूरी सीरीज में। वो समाज के खिलाफ, स्कूल के खिलाफ, सिस्टम के खिलाफ इस तरह का कोई केस कर रहे हैं। अब ये आसान तो होने नहीं वाला है, डिफ़िकल्ट तो होगा ही, कई सारी मुसीबतें बीच में आएंगी और ऊपर से जब उनके सामने यामी गौतम जैसी एक भयंकर वकील आ जाए तो फिर भाई साहब पसीने तो छूटने ही वाले हैं। वो ऐसी वकील है कि जज भी कहता है कि अरे मैडम आप आ गए तो मतलब हमारी शान बढ़ गई, ऐसा रुतबा है यामी गौतम का कैरेक्टर का इस मूवी में। तो पंकज त्रिपाठी अपने मकसद में कामयाब होते हैं कि नहीं होते हैं, वो समाज को एक सही आईना दिखा पाते हैं कि नहीं दिखा पाते हैं, ये सब चीज़ें आपको इस मूवी में देखने को मिलेंगी। I am sure आपको इस मूवी में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो अगर आपको समय मिलता है तो आप इस मूवी को जरूर देखने चाहिए। तो हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।